स्टैनली पर लगा धबबा जानताओं किसी चीप निउस चैनल की चीप लाइन जैसी साउंड कर रहा है लेकिन ये सच है तो अभी स्टैनली की डॉकुमेंटरी आई थी मार्वल पर जो तुम में से कई लोगों ने देखी भी होगी पर उसके साथ आया एक बैकलेश जो मुझे पता था कि आएगा ही तो जैक किर्बी जिन्होंने एक्स मैन डॉक्टर डूम और भी कई फेमस कैरेक्टर्स क्रियेट किये हुए हैं उनकी बेटे ने बोला कि ये बहुत गलत है कि कैसे पूरी इंडस्ट्री स्टैनली को फादर अफ कॉमिक्स जैसे सेलिब्रेट करती है स्टीव डिटको मेरे फादर जैक किर्बी और भी कई राइटर्स हैं जिनको वो भूल ही जाते हैं जबकि तुम अगर एक्चुल हिस्ट्री चेक करोगे तो स्टैनली ने खुद से बहुत कम कैरेक्टर्स क्रियेट किये हैं स्पाइडर मैन भी नहीं वो को क्रियेटर थे मोस्टली उनके साथ कई अच्छे क्रियेटर्स थे जिनको कभी वो सम्मान मिला ही नहीं अब मुझसे पूछो तो ये बास सच है स्टैनलेजेंड है पर उनको जैसे आइरन मैन बना दिया और किसी अवेंजर पर कोई ध्यानी नहीं देता जो कि थोड़ा सा एथिकली गलत बात है वो सब भी अपनी अपनी डॉकुमेंटरी और इतनी तारीब